अस्सलाम वालेकुम। आज आपको hot and sour soup बनाना सिखा रहे हैं, जिसके लिए हमने चिकन ब्रेस्ट ली है 250 ग्राम। आप नॉर्मल चिकन की बोटियां भी ले सकते हैं। आधा कप श्रेड की हुई बंद गोभी, एक गाजर लिया है उसको भी श्रेड कर लिया है, 5 खाने के चम्मच कॉर्नफ्लावर, एक अदद अंडा, आधा कप सफ़ेद सिरका, 4 खाने के चम्मच सोया सॉस, आधा चाय का चम्मच काली मिर्च का पाउडर, 1 चाय का चम्मच नमक। सूप के साथ 2 सॉस भी सर्व की जाती हैं, जिसके लिए हमें चाहिए सफ़ेद सिरका आधा कप, लाल मिर्चों का पाउडर 1 चाय का चम्मच, नमक आधा चाय का चम्मच और दूसरी सॉस के लिए सफ़ेद सिरका आधा कप, नमक आधा चाय का चम्मच, 2 अदद बारीक कटी हुई सब्ज़ मिर्चें। इन सब को हम मिक्स कर लेंगे। सिरके में बारीक कटी हुई सब्ज़ मिर्चें और नमक डालकर मिक्स कर लेंगे। ये सॉस तैयार होगी। अब दूसरी सॉस के लिए भी लाल मिर्चों का पाउडर और नमक डालकर इसको भी मिक्स कर लेंगे। दोनों सॉसेस तैयार हैं। इनको सूप बनाने से 1 घंटा पहले तैयार करके रख लें। सूप बनाने के लिए हम यखनी तैयार कर लेंगे, जिसके लिए हमने पानी लिया है 6 कप। इसमें हम चिकन ब्रेस्ट डाल देंगे, साथ में नमक और काली मिर्च डालकर इसको 15 से 20 मिनट तक पका लेंगे। 20 मिनट तक हमने चिकन को पका लिया है। अब हम इसको निकाल लेंगे और इसको श्रेड कर लेंगे। चिकन श्रेड कर ली है। अब इसको दोबारा यखनी में डाल देंगे। यखनी में ये श्रेड की हुई चिकन डाल देंगे। इसको 1 से 2 मिनट तक पका लेंगे। 2 मिनट तक हमने चिकन को पका लिया है। अब इसमें सब्जियां डाल देंगे। इनको भी 1 मिनट तक पका लेंगे। सब्जियों को हमने 1 मिनट तक पका लिया है। अब इसमें सोया सॉस और सिरका डालकर मज़ीद 1 मिनट तक पका लेंगे। आधा कप पानी में हमने कॉर्नफ्लावर को मिक्स कर दिया था। अब हम इसमें ये डाल देंगे और इसको मिक्स करते जाएंगे। जितना सूप आपको गाढ़ा चाहिए उतना आप कॉर्नफ्लावर डाल लें। अब इसमें एक अदद फेंटा हुआ अंडा डाल देंगे और इसको मिक्स करते जाएंगे। सूप तैयार है। अब हम इसको निकाल लेंगे। hot and sour soup और इसके साथ 2 सर्व की जाने वाली सॉसेस भी तैयार हैं। ज़रूर बनाइएगा और बताइएगा आपका सूप कैसा बना। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।